Good morning student, class six English medium, subject social science. ठीक है, अब देखते हैं अपन चैप्टर सेकंड के हमने शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन आपको सेंड किए थे, अब लॉन्ग के देखते हैं। द अर्लीस्ट सोसाइटीज़ हमने देखे थे ये चैप्टर के, uh, कुछ क्वेश्चंस देखे थे हमने। ठीक है, हमारे क्वेश्चन शॉर्ट आंसर टाइप हो गए थे, पाँच क्वेश्चन हो चुके थे अपने। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं अपन। Write the note on the old stone age. Old stone age पे आपको एक नोट्स लिखना है। मेंशन द डिवीज़न, इसका डिवीज़न बताना है, कितने एज में ये डिवाइड हुआ, कौन से टूल यूज़ हुए, लिविंग स्टाइल कैसी थी अर्ली वुमेन्स की, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। चलिए आते हैं आंसर पर। Old stone age the first part of the stone age. Old stone age क्या था? ये जो स्टोन एज, जो एज था इसका ये पहला पार्ट था। ठीक है, and has the longest time span, ये सबसे लंबी अवधि का था। Stitching back to when tools were first use, यहाँ पर जो टूल्स यूज किए जाते थे पहली बार, उसको स्टिचिंग, उसको सिलकर बनाए गए थे, स्टिल बैक जिसको कहा गया stitching back. The man made stone tools, यहाँ पर जो इंसानों ने टूल्स बनाए थे, ठीक है ना, पत्थरों से। स्टार्टिंग लिविंग इन ग्रुप, उसके बाद में यहीं पर शुरुआत भी हुई, इसी युग में लोग इकट्ठा रहते थे, है ना, ग्रुप बना के रहते थे। The group was around sixty to eighty members, उनके ग्रुप में लगभग साठ से अस्सी लोग हुआ करते थे। दे हेल्प ईच अदर, एक दूसरे की मदद करते थे। उसके बाद जंगली जानवरों से ये अपने आप को बचाने के लिए उनसे फाइट करते थे, ठीक है, भाला फेंक, है ना, भाले के द्वारा, या फिर जो भी उन्होंने औजार बनाए थे, जो पटली वगैरह, उस, उससे वो अपने आप को जानवरों से बचाते थे। They construct shelter to live in, उसके बाद उन्होंने अपने आप को रहने के लिए उन्होंने मकान, मकानों का निर्माण किया, उन्होंने गुफाओं का निर्माण किया। The age is divide into three periods, ये एज को तीन भागों में बांटा गया है। पहला है अर्ली पैलोलिथिक एज, पैलोलिथिक का मतलब होता है पाषाण, तो early palaeolithic age, middle palaeolithic age और अपर पैलोलिथिक एज। ठीक है, ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर लॉन्ग का फर्स्ट। सेकंड की ओर चलते हैं, चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Write a notes on the feature of the cave paintings found in Bhimbetka. ठीक है, आपको फीचर्स बताने हैं गुफाओं में, गुफाओं की जो पेंटिंग्स पाई गई है भीमबेटका में। आंसर देखते हैं, चलिए आंसर देखते हैं। Bhimbetka is located in Madhya Pradesh. कहाँ पर है भाई ये? मध्य प्रदेश में है। और किस जगह? जो विंध्य हिल्स है ना, जो विंध्य की पहाड़ियां है वहां पर ये मौजूद है। There are more than few hundred caves, वहां पर कितने गुफाएं हैं? लगभग फाइव हंड्रेड, पाँच सौ गुफाएँ हैं। The caves here paintings of various ages, यहाँ पर जो पेंटिंग नक्काशी बनाई गई है अलग-अलग एज की, अलग-अलग अवधि की, अलग-अलग उम्रों की। The majority of paintings, paintings में ज़्यादातर है मैसोलिथिक इन एज, है ना, मध्य पाषाण के बारे में। While few may go up to the upper Palaeolithic, और उसके बाद में बहुत सारी जो वापस अपर पैलेोलिथिक जो एज है उसके बारे में यहाँ पर पेंटिंग्स उकरी गई है। The upper Palaeolithic paintings are green. Upper Palaeolithic painting कैसी है? कलर में ग्रीन है, डार्क है, डार्क रेड ऑक्साइड के रंग में है। इसमें क्या है? Generally linear with image, linear मतलब रेखिक होता है, तो रेखिक इमेज है यहाँ पर, रेखाओं के द्वारा जंगली जानवरों की इमेज है। वुमन फिगर्स आर अब्सेंट, यहाँ पर वुमन फिगर्स जो इंसानों की जो पेंटिंग्स होती है वो यहाँ पर अब्सेंट है, वो नहीं बनाई गई है। The Mesolithic paintings which compare the majorities of word here, यहाँ पर जो मैसोलिथिक पेंटिंग्स है उसमें बहुत सारे शब्दों का उल्लेख किया है, बहुत सारे शब्द उकरे गए हैं। है large group of animals, large group है एनिमल के झुंड बनाए गए हैं, जैसे उसमें जंगली भैंसा है ना, टाइगर्स, राइनो, एलिफेंट, इसकी आकृति उकरी गई है। The Mesolithic paintings throw light on the contemporary, मतलब जो मैथलिक पेंटिंग्स है वो किस चीज की ओर प्रकाश कर रही है? वो कर रही है जो समकालीन, कॉन्टेम्प्रेरी, कॉन्टेम्प्रेरी का मतलब उतना है समकालीन हंटिंग प्रैक्टिस, शिकार, शिकार के बारे में। And the kind of weapons, उसके बाद में किस तरह के हथियार यूज किए गए शिकार में, इन हंटिंग। ठीक है, यह हो गया हमारा दूसरा क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, लास्ट क्वेश्चन। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं अपन। Write a detail note on the Deccan India as a stone age. Third question को देखेंगे अपन। क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपको इसका आंसर लिखना है और इसका आंसर आपको जो है वो खुद एक्सप्लेन करना है, खुद समझ के लिखना है इसको। चलिए आंसर देखते हैं अपन। क्वेश्चन नंबर लॉन्ग का सी वाला, मतलब थर्ड वाला। The Deccan has always been a very rich site. Deccan मालूम है आपको, है ना, जो, जो नदियों के बीच के स्थान को डेक्कन किया गया, कृष्णा और नर्मदा के बीच के स्थान को कैसा है, वो रिच साइट था। ऑफ the prehistoric artefacts, ठीक है, चलिए देखते हैं अपन, है ना, इसका थोड़ा रह गया था। तो Deccan always has been been rich site, ये रीच साइट है फॉर the पैरास्टोरिक। पैरास्टोरिक का मतलब होता है कि जो इतिहास है, इतिहास के भी पहले का। आर्टिफैक्ट्स, ठीक है, आर्टिफैक्ट्स की बात कर रहे हैं हम, तो आर्टिफैक्ट्स का मतलब होता है कलाकृतियाँ, ठीक है। तो ये कभी रीच साइड है ये वाला, जहाँ पर इतिहास के पहले से भी कलाकृतियाँ बनी हैं। एंड इम्प्लीमेंट्स, इम्प्लीमेंट्स जो होता है, इम्प्लीमेंट्स का मतलब होता है औजार। एंड इम्प्लीमेंट्स है ना, यहाँ पर कलाकृतियाँ है और टूल्स है और औजार पाए गए हैं। इन मेनी एक्सकेवेशन है ना, excavation, stone tools, axe, cleavers etcetera. और उसके बाद में यहाँ पर उत्खनन में इन मेनी एक्सकेवेशन का मतलब होता है खुदाई, उत्खनन जब हुआ यहाँ पर तो बहुत सारे पत्थर के टूल्स, कुल्हाड़ियाँ, फाड़ने वाले औजार ये मिले। Have been founded, यहाँ पर पाए गए। Karnataka is the main region, और इसका सबसे जो मुख्य क्षेत्र है वो कर्नाटक का क्षेत्र है। वेयर आर्कियोलॉजिस्ट, जो पुरातत्व वैज्ञानिक है, found lots of early stone tools, यहाँ पर उन्होंने बहुत पहले ही जो पत्थर के जो औजार है वो पाए थे। This tools tales, ये टूल्स हमें बताते हैं about the ancient stone age, किसके बारे में? एंशियंट मतलब प्राचीन, प्राचीन पत्थर, पत्थर युग या पाषाण युग के बारे में बताते हैं। ऑफ लोअर पैलेोलिथिक, जो लोअर, लोअर पैलेोलिथिक एज के बारे में, एंड मैसोलिथिक एज, और दूसरे मैसोलिथिक एज मतलब मध्य पाषाण के बारे में इन्होंने हमें बताया है। In this area factory site, इस एरिया की जो फैक्ट्री साइट है, जो कारखाना साइट है, आर फाउंड, यहाँ पर पाया गया जहाँ पर पत्थर के टूल्स बनाए जाते थे। अबंडेंस, अबंडेंस का मतलब होता है प्रचुर मात्रा में। Thus this region has huge sources of information, ये वाली जो रीजन है, क्षेत्र है, ये हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन देती है। ह्यूज मतलब बहुत सारी। अबाउट the ancient world, किसके बारे में? एंशियंट वर्ल्ड के बारे में, प्राचीन दुनिया के बारे में हमें बहुत सारी ये जानकारी देती है। इसका जो लास्ट क्वेश्चन है, आपको ये लिखना है और खुद ही इसको समझना है, है ना। अगर नहीं आए समझ में तो जब भी स्कूल खुलेगी आपको ये एक्सप्लेन कर दिया जाएगा, क्योंकि वीडियो में इतने सारे क्वेश्चन को एक्सप्लेन करना पॉसिबल नहीं है। ठीक है, ओके, thank you.